तागी जैन, एक साभुकार्था उसके साथ बेदे थे और एक बेदे थे, वह साथ को भायों की प्यारी बेहन की, एक साथी बैठकर खाना खाते थे, एक दिन कार्थी की चौर्ण आई तो उसकी बहन ने तर्वा जोपता ब्रखा, तारे भायों बोजन सदे आई और अपनी ब पर्षे जंगल में आग लगाकर चलनी मैसेशे दिखा दिया, तो वह अपनी भाद्यों से बोली, जरो चांद निकलाया है, अरग दे दे, तो उसकी भादी बोली, ये तो देरा चांद निकलाया है, हमारा को राथ को निकलेगा, ये सुनका भायों के कहने से उसे चांद को अरग दिया, और खाने बैड रही, पहरा टुकला तोड़ा बार इकला, दुस्ता तोड़ा तोड़ा जी इसा तोड़ा तोड़ा को राथ कि एजलाया है, इवा जर्दे निकले बोली, माने लगिस के पहनने के लिए तुन बार बुच्छा बोला, ये वार सपेद कपले दे जो तुझे सोहा की आशिदे इसे सोने का टका दे लेना और पले को बाट लगा लेना अब उसे रास्ते में जो कोई भी मिना सब के पैर पड़ी पर किसी नहीं भी सोहा का आशिद नहीं दे अब बहुत पड़ी तो गर्वाजे पर छोटी ननत पड़ी थी वह उसके पहर पड़ी तो ननत बोली सिली हो सपुती हो साथ बेटों के मा हो मेरे भाई कोशुर दे तब इसके सोने का टका ननत को देखर पले को बात भाए इसके बाद वह अंदर आए आकर देखा कि उसका पति मरा पड़ाया अब वो उसके लेकर एक कोट्री में पड़ी नहीं, एक सार तक उसकी सेवा करी, उसकी सार नांजी के हाथ बच्छी कुछी रूटी भी देखी। अब वो उसकी सेवा कर्वे देखी। अब वो उसकी सेवा कर्वे देखी। वो उसकी सेवा करने देखी। वो उसकी से बच्छी कुछी रूटी देखी। भाई जियो, साही जो, जब वो तुझे असिवा देगी तो तुझे करवे मांग लेना, तब वो तुझे करवे दिखकर जाएगी, फिर फूर्ज मन करना, जिसके तिरा पती अच्छा हो जाएगा, अब उसने रहता ही किया, सारे रास्ते में काटे भीछा दिये, जब वो करव तुझे तुझे करवे दिखकर जीड़ा, जिसके तुझे करवे देगी, तुझे करवे, वो तुझे तुझे कर देगी तुझे। पर दोनों को देकर बहुत तुस हो गए बहुत सास्तु को बता उसने सारा हाल अपनी सास्तु को बताया तो राजा ने सारे सहर में डिल्वा दुगाया कि अपने पती की जीवन लक्षा के लिए सब रहने करवा का रचत है पहले करवे में पहर में जाकर उपन करें में चोग माता जैसा राजा की लड़के को जीवन दान दिया वैसा सब किसी दूदे कहानी सुनते समय कडोली में चावलने चांद को अरग दिल्वा जान सार बार गोलें जन्दा एचन्द बरगी जन्दा का रखी चन्दा आया वाले काही पत कि तु Да है कि जाए खलिड़कंड़। और ग्रालो क्पशेऽ Rich